हालो फ्रेंस आप सभी का स्वागत है फ्रेंस जितने भी छात्र कच्छा 10 के हैं और 2025 में बोड के परिच्छा देने वाले हैं उन सभी छात्रों के लिए गड़ीत का सबसे इंपोर्टेंट क्लास स्टार्ट हो चुका है जहां पे आप सभी को बोड के परिच्छा में पूछे सबसे इंपोर्टेंट क्वेश्चन और 2025 में आने वाले सबसे इंपोर्टेंट क्वेश्चन को कराने वाले हैं इन सभी सवालों को आप जरूर हल करें ठीक है आपको प्रतिदीन सबसे इंपोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइट करेंगे उन सभी क्वेश्चन को आप एक सवाल क्या है सिद्ध कीजिए कि करड़ी दूए परिमय संक्या है यह आपके बोड के एक्जाम में हंडेट परसंटेज हर साल यह सवाल पूछा जाता है तो आप इस सवाल को यहां पी लिखिएगा आप हल करेंगे यहां पी लिखिएगा आप क्या करना है करड़ी दू को क्या माननेंगे माना जैसे बता रहे हैं इसी तरह आप हल किजिएगा लिखिए गामाना करी दूदु एक परिमे संख्या इसा नहीं एक परिमे संख्या गाइगे, आप सभी को पता है कि जब करी दूदु पर आपन क्या लिख सकते हैं आपक्त चraidhu नहीं यानि परिमिय संख्या को रूप में, और यां पिछ 시क्त करने, और यांने साभाज संख्या है, यानि रजाएं साभ़ाज संख्या है, बच जिन थो संख्या का इसका HCF जो होता एक होता है यानि महत्तम समापुरतक क्या होता है जिन दो संख्याओं को महत्तम समापुरतक एक होता है वह संख्या साभाजी संख्या कालाता है यहां पर आपको साभाजी संख्या का मतलब किलियर हो गया होगा अब देखें अगले स्टेप में क्या करना है आ वर्ग करने पर जब देखें यह होगे तो इसको समीकड़ एक माल लेंगे अब देखें यहां पर क्या होता है कि यहां पर लिखेंगे दो जो एश्कौायर को विभाजित करेगा को विभाजित करेगा करेगा जब यहां दो एश्कौायर को विभाजित करेगा इसका मतलब हो दो एको भी विभाजित करेगा विभाजित करेगा विभाजित करेगा देखें जीस तरह स्टेप टू स्टेप पतार उसी तरह स्टेप टू स्टेप आपको बोड की एक्जाम में लिखना होता है समझ म अब देखिए आपको क्या करना है चलिए यहां से इसको इरेज कर देते फिर इसके आज लिखते हैं देखिए यहां तक है आप ध्यान दीजिएगा तू एक को भी विवाजित करेगा यहां से इसको इरेज कर देते हैं ठीक है अब दिखिए इसके बाद आप क्या लिखेंगे कि पुना मानेंगे ठीक है पुना माना पुना माना यहां लिखेंगे और मानने के बाद लिखेंगे आप क्या लिखेंगे अब एक को मान लेंगे टू सी के बरावर क्या मानेंगे एक को मानेंगे टू सी के बरावर और यहां पर लिख सकते हैं कि सी क्या है आपका पूढांक है सी को आपका क्या है एकपूढांक है इस तरक बंकली की जब आपका बनाए थे समझ महांगे न अब यहांब देखें आपको क्या करना है यहां पर पर देखें यहां पर जो माने ए बरावबद टूसी जो समीकड़ एक बनाए थे आपने यहां पर इसका माह रख लेंगे दिखेंगे कि समीकड़ एक में A बराबाबद 2C रखने पर देखें जहाँ A है आप दू इस्कॉर करें तो 2C कर लेंगे तो B square, a square 2 कितना हो जब टूFC square होगा, यह हुआ आपका B square square टू. टूसी हो गया, अब यहाप लिखेंगे 2 जो होगा, B square को विभाजित करेगा, विभाजित करेगा, ठीक है विभाजित करेगा, तिसका मतलब हो कि दू जब B square को विभाजित कर रहा है, और दूब इको भीवाजित करेगा इस दो इतना लिख लिए अब देखें किया हुआ कि जब आप इसके पाले लिखें तो डो बीखो भी विवाजित कर रहा है तो लिखेंगे अता दो जो होगा A और B दोनों का उभेनिष्ट गुलानखंड है क्या होगा वाजित कर रहा है तो क्या होगा गुलानखंड हो जगा उभेनिष्ट उभेनिष्ट गुलानखंड है गुलानखंड है परन्तु यह क्या होगा जो आप माने तो उसका विरोधा भास कर रहा है क्यूं कर रहा है कि आप मानेते कि A और B क्या है आप सभाज संक्या सभाज संक्या के मतलब होता है कि इसका क्या होगा कोई उबेनिष्ट गुणंखंड नहीं होना चाहिए जो कि दोसी A और B दोनी वाजित हो रहा है इसका तब यह उभ्यानिश्ट गुणान खंड हो गया तो यह क्या हो गा परंतु मों जो आप मानें प्रंटु कि यह विरोधा भास गया है विरोधा भास इसलिए क्या लिखेंगे इसलिए इसलिए एक कामा भी सअभाज संख्या है जो मानत है आप इस टार्टिंग में लिखेंगे सअ इसाभाज संख्या है यह लिखेंगे इसलिए लिखें इसका विरोधबास है इसलिए को साभाज सख्या को मतलब बताएं कि is का कोई उभित गुल न साबह करला मकड़ा साय जो कि और हैं यहाँ विरोधवास हो जाएगा अब यहां पर लिखेंगे अता, करिदू क्या हो जागा, एक अपरी में संख्या होगा, इसलिए क्या लिखेंगे, करिदू क्या हो जागा, एक अपरी में संख्या होगा, इस पकास जैसे आपको बताएं, आप step to step लिख लिजिएगा, इसको एक दो बर प्रैक्टिस कर लिजि बौटकी एक्जाम में Hon completed इसाइब का सवाल आता है और आपको इस पैसा लिखना में वहता है रहा placed हिस्यव पाज सब्सक्राइब लगाकुन पांच यृ सी मेसे आपको बोड़की इफ्जाम में स तो इस फ्राकास से पर्ददीन इंपॉटन सवाव जो ऑपको एक्जाम में फोछा जातें उन सबी सवालों को कराने वाले है तो आप जैनल पेए ते छलों में सब्सक्राइब कर जाता हैorn